Hello guys and welcome to A2R motoride. तो आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Honda Shine 100 की इंडिया Launch Date और स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो गाइस वीडियो में बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करें ताकि मेरे सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। सबसे पहले बात कर लेते हैं लुक्स की। लुक्स आपको सिंपल ही मिलेंगे क्योंकि होंडा हमेशा से सिंपल लुक्स पे ध्यान देता है ताकि ज़्यादा लोगों को पसंद आए और ज़्यादा बिके बाइक, जैसे कि आपको शाइन मिलती है। आपको ज़्यादा स्पोर्टियर साइड देखने को नहीं मिलेंगे, ज़्यादा फंकी लुक नहीं मिलेंगे, शाइन जैसे लुक मिलेंगे जो कि थोड़े पतले रहेंगे, इतने बल्कि और बड़े नहीं दिखेंगे, साइज़ में थोड़ी कम रहेगी Shine 100 as compare to 125 Shine, क्योंकि इसके अंदर आपको साइज़ कम मिलेगा ताकि माइलेज ज़्यादा मिले, वेट कम मिलेगा, माइलेज ज़्यादा मिले। माइलेज की वजह से बहुत सारी जगह कॉम्प्रोमाइज़ किया जाएगा और माइलेज ज़्यादा आएगा तो पब्लिक को भी ज़्यादा पसंद आएगी बाइक। और इसी के साथ ये सीधा कंपटीशन में आने वाली है स्प्लेंडर के। स्प्लेंडर 15 से 20 साल से मार्केट के अंदर तहलका मचा के रखी हुई है और सबसे ज़्यादा बिकती है इंडियन मार्केट के अंदर। इसीलिए होंडा 100 सीसी कैटेगरी के अंदर एंट्री लेवल बाइक लॉन्च करने वाला है जो है Honda Shine 100। तो ये बहुत ज़्यादा कड़ा टक्कर हो सकता है स्प्लेंडर के लिए और लुक्स में नो डाउट अच्छी लगेगी, मतलब सिंपल सी रहेगी bike as compare to Splendor. आपको अब आने के बाद क्लियरली रिव्यू करके बताऊंगा मैं। अब बात कर लेते हैं फीचर्स की या फिर इंस्ट्रूमेंट कंसोल की। तो आपको यहाँ पर कोई एक्स्ट्रा या फिर डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को नहीं मिलेगा। सिंपल सा शाइन वाला जैसा आता है इंस्ट्रूमेंट कंसोल वैसा मिलेगा, जिसके अंदर आपको बहुत कम इन्फॉर्मेशन मिलेगी। स्पीडोमीटर, ओडोमीटर, ट्रिप मीटर और फ्यूल गेज जैसे फीचर्स बताएंगे। Mobile connectivity, mobile charging option जैसे कोई फीचर्स देखने को नहीं मिलते जो कि आपको स्प्लेंडर एक्सटेक में देखने को मिल जाते हैं। तो ये एक डाउन साइड हो सकता है शाइन के लिए, क्योंकि आजकल जो मार्केट में कंपटीशन प्रोवाइड कर रहा है वो सब होंडा भी प्रोवाइड नहीं कर रहा है। इंजन पर ज़्यादा ध्यान देता है लेकिन आपको फीचर्स भी देना चाहिए क्योंकि कंपटीशन बढ़ता जा रहा है फुल डिजिटल मीटर का। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हेडलाइट की। तो आपको हेडलाइट हैलोजन वाली ही मिलेगी, इंडिकेटर भी हैलोजन वाले, टेलीस्कोपिक फ्रंट में देखने को मिल सकते हैं, सस्पेंशंस, और इसी के साथ आपको देखने को मिल सकता है ड्रम ब्रेक। इसके अंदर डिस्क का कोई ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा, फ्रंट में आपको ड्रम ब्रेक आएगा। टायर ट्यूबलेस देखने को मिल सकते हैं इसके अंदर, 80 सेक्शन के टायर देखने को मिलेंगे अलॉय व्हील के साथ। और यही बात कर ले इंजन गार्ड भी आपको अच्छा देखने को मिल सकता है जैसे कि आपको शाइन में मिलता है। रियर में आपको ग्रैब रेल मिल जाएगा, उसके नीचे टेल लाइट हैलोजन वाली, इंडिकेटर हैलोजन वाले, प्रॉपर मड गार्ड देखने को मिल सकता है और साड़ी गार्ड भी आ जाएगा इस बाइक के अंदर। सस्पेंशन सेटअप 5 टाइम एडजस्टेबिलिटी के साथ आएंगे शाइन के जैसे। मोनोशॉक नहीं आएगा इस बाइक के अंदर, फाइबर का आपको देखने को मिलेगा चेन कवर और आपको फुट रेस्ट भी अच्छे मिलेंगे। और इसके अंदर आपको रियर में भी ड्रम ब्रेक देखने को मिलता है। तो आपको ब्रेक जो है ड्रम ब्रेक ही मिलेंगे, ज़्यादा कुछ एक्स्ट्रा देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ये 100 सीसी वाली बाइक आती है। अब यही बात कर लेते हैं इंजन की। तो आपको इसके अंदर 100 सीसी का air cool single cylinder 4 stroke 2 valve BS six compliant fuel injected engine देखने को मिलता है, जिससे आपको लगभग 8 बी एच पी की पावर, 8 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा विथ 4 स्पीड गियर बॉक्स और माइलेज आपको आराम से 80 से 85 किलोमीटर पर लीटर का देखने को मिलता है। तो आपको माइलेज के लिए बहुत अच्छी रहेगी बाइक और ये सीधा स्प्लेंडर को कंपटीशन देने वाली है। माइलेज आपको बहुत अच्छा मिलेगा और बहुत ही ज़्यादा स्मूथ इंजन मिलेगा एज़ कंपेयर टू स्प्लेंडर। इसके अंदर आपको ज़्यादा स्मूथ इंजन देखने को मिल सकता है क्योंकि होंडा का वेल बिल्ड इंजन होगा।
और होंडा का इंजन होगा तो आपको ज़्यादा स्मूथ इंजन के साथ साथ रिलायबल इंजन भी देखने को मिल सकता है। वैसे तो स्प्लेंडर का इंजन भी होंडा ने ही बनाया है तो वो भी बहुत ज़्यादा रिलायबल है। दोनों में देखेंगे आने के बाद वो भी रिव्यू करके आपको जल्द ही पता लगा के दूंगा कि दोनों में इंजन किसका अच्छा आता है। नेक्स्ट बात करते हैं, आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है engine cut off sensor side stand के अंदर और इसके साथ मेन स्टैंड आएगा। वन एटी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल सकता है और इसके अंदर सीट भी बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल और बहुत ही अच्छी मिलेगी ताकि आपको लॉन्ग राइड्स में दिक्कत ना आए और आप आराम से सिटी में भी चला सकें, लॉन्ग राइड्स पर भी चला सकें और फैमिली वाली बाइक हो, पिलियन के लिए भी अच्छा होगा, राइडर के लिए। और आपको लगभग 10 से 12 लीटर की टैंक कैपेसिटी देखने को मिल सकती है। तो टैंक कैपेसिटी में भी आपको अच्छा मिलता है क्योंकि माइलेज आपको 80 से पचासी किलोमीटर पर लीटर का देखने को मिलता है। और इसी के साथ आप बात कर लेते हैं इस बाइक के ओवरऑल वेट की, तो आपको लगभग 110 किलोग्राम की देखने को मिल सकती है शाइन 100। और इसका पावर टू वेट रेशियो अच्छा देखने को मिलता है, तो आपको ज़्यादा हैवी नहीं मिलती बाइक, आप आराम से सिटी में, ट्रैफिक में कहीं पर भी चला सकते हैं या फिर हाईवे पर स्टेबिलिटी भी आपको अच्छी देखने को मिल सकती है क्योंकि Shine 100 well build bike रहेगी और ट्राइड एंड टेस्टेड बाइक रहते हैं, तो उतना ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी इस बाइक से आपको। अब बात कर लेते हैं एक्सपेक्टेड प्राइस की, तो आपको ये बाइक बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस में देखने को मिल सकती है। लगभग आपको 80 से बयासी हज़ार ऑन रोड देखने को मिल सकती है इंडियन रोड पर। तो आपको प्राइस बहुत कम रखी गई है as compare to Splendor Xtec, आपको 2 से 3 हज़ार सस्ती देखने को मिलती है अपनी शाइन 100। तो ये एक फ़ायदा हो जाता है, जिसका बजट कम है उसके लिए बहुत अच्छी बाइक होगी। और होंडा की बाइक है तो आपको ऑल इंडिया सर्विस सेंटर देखने को मिल जाते हैं, तो सर्विस कराने में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी और बाइक की जो पार्ट्स की क्वालिटी आएगी ज़्यादा अच्छी रहेगी as compare to Splendor Xtec. अब आ जाते हैं कंक्लूजन पर, ये Launch Date क्या है बाइक की। तो आपको शाइन 100 की लॉन्च इंडिया के अंदर ऑफिशियली मार्च के महीने में देखने को मिल सकती है। लगभग 1 से 1.5 महीने के अंदर इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकती है अपने को शाइन 100। तो शाइन 100 ये सीधा कंपटीशन होने वाला है स्प्लेंडर के साथ, सी डी हंड्रेड के साथ, सी डी हंड्रेड नहीं एच एफ डीलक्स के साथ। तो ये सब बाइक के साथ इसका कंपटीशन होने वाला है, जिसके अंदर प्लाटिना भी आती है और माइलेज भी अच्छा देखने को मिलता है आपको 80 से 85 किलोमीटर पर लीटर का। अब आने के बाद आपको रिव्यू भी करके बताऊंगा, आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में बताना। तो गाइस बाइक से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करो, इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। आज की वीडियो में इतना ही, चलता हूँ, गुड बाय गाइस।